नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे and I am your mentor shivansh bhasin। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है एंड आप लोगों को ये वीडियो देखने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा। क्यों? क्योंकि आज के जो भी STOCKS थे जो आप लोगों को कल रिकमेंड करे गए थे, बहुत बढ़िया तरीके से परफॉर्म करे हैं। यस, गार फाइबर्स की अगर हम लोग बात करें 3% अप, बजाज फिनसर्व की बात करें 2% अप, सोलर इंडस्ट्रीज भी up, LIC housing finance last hour के अंदर अप, एलटीआई की अगर मैं बात करूं तो वो हमारे बाय लेवल तक पहुंचा भी नहीं जहां पर हमें बाय करना था, उसने ब्रेकआउट ही नहीं दिया। सो कोई बात नहीं, 5 में से 4 STOCKS ने बहुत अच्छा करा एंड हम लोगों को बहुत बढ़िया रिजल्ट्स मिले। जैसा कि मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में बताया था कि मैंने अपने क्लाइंट्स को ऑलरेडी ये बाय करवा रखा है एंड मैंने भी इस पर अपनी बाय पोजीशन बना रखी है। सो, देखा आप लोगों ने कि किस बढ़िया तरीके से हमारे STOCKS एज अ बीटीएसटी इतना बढ़िया रिटर्न दे पा रहे हैं। बहुत सिंपल, देखिए सिंपल स्ट्रैटेजी होती है। ज्यादातर लोग कहते हैं कि मार्केट अगर गिर रही है तो आपको सेल साइड में जाना चाहिए। नहीं, अगर आपके स्टॉक सिलेक्शन अच्छे हैं, अगर आपकी Technical Analysis अच्छी है, आपकी टेक्निक्स अच्छी है, अगर आप स्टॉक की साइकोलॉजी को समझ सकते हो कि वो गिरते मार्केट में भी उठ सके, तो आप लोग पैसा बढ़ती मार्केट में भी कमा सकते हैं। आपको पता है कि मैं शॉर्ट करने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं रहता। आप मेरी कोई भी वीडियोस ओपन करके देखोगे, मैं मतलब 500 500 मार्केट फॉल करती है, मैं शॉर्ट के लिए तो देता ही नहीं हूँ ज्यादातर STOCKS भी। तो तब भी आप लोगों को पता है मैं एक इन्वेस्टर हूँ, मैं बीटीएसटी कर लेता हूँ या फिर मैं स्विंग ट्रेडर और एक इन्वेस्टर हूँ डेफिनेटली। एंड मैं आप, आप लोगों के लिए डेफिनेटली मैं एक 18 साल से नीचे लोगों के लिए या और 25 साल से नीचे लोगों के लिए एक बहुत बढ़िया वीडियो बनाने वाला हूँ। जिस तरीके से मैंने स्टार्ट करा है एक साल में, आप लोगों को मैं ज्ञान देने वाला हूँ कि जिस तरीके से मैंने स्टार्ट करा है उस तरीके से आप लोग भी स्टार्ट कर सकते हो। मुझे सिर्फ एक साल हुआ है स्टार्ट करते हुए, मुझे रिजल्ट दिख रहा है। मैं आप लोगों को भी बताऊंगा ये चीज and definitely in the future जब आप 40 साल के हो गए, आपका ही बेनिफिटेड है, आपके हाथ में करोड़ों रुपए होंगे। I am guaranteed you guys, इस बात को ध्यान रखिएगा। अभी आपको लगेगा यार मैंने पैसा लगा दिया, मेरा मन कर रहा है विड्रॉ करने का, कर लूंगा, बट ये गलती कभी मत करना। मेरे साथ होती है कि मेरा मन करता है यार मैं ये खरीद लूँ, ये कुछ कर लूँ, मैं स्टॉक मार्केट में दोबारा लगा के कर लूंगा, बट ऐसी गलती नहीं करनी है। मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, डोंट वरी। बट अभी जो स्ट्रैटेजीज को फॉलो मैं कर रहा हूं, जिस बेसिस पे ये मैं स्टॉक सिलेक्शन कर रहा हूं, ये स्ट्रैटेजी मैं इंप्लीमेंट कर रहा हूं, इस पे मैं एक इंडिकेटर डेवलप करने की कोशिश कर रहा हूं। जब ये इंडिकेटर डेवलप हो जाएगा, जिस तरीके से मैं स्टॉक सिलेक्शन कर रहा हूं, उसी टाइम पे मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। बट जो स्ट्रैटेजी है आज मैं अपने क्लाइंट्स के साथ शेयर करने वाला हूं, कुछ लिमिटेड होंगे जिनके साथ मैं शेयर करूंगा, जो उन्हें टेस्ट करेंगे इस स्ट्रैटेजी को, जो इंट्राडे स्ट्रैटेजी है सिर्फ। ये तो मेरी अलग है, ये मेरी पर्सनल है, ये मैं किसी को नहीं बताता।
बट जो इंट्राडे स्ट्रैटेजी है उस पर मैं टेस्ट कर रहा हूं, बट मैं उन लोगों को भी दूंगा कि वो लोग भी टेस्ट करें एंड जब उनके तरीके से उनके तरफ से बढ़िया रिजल्ट मिलेगा देन मैं आप लोगों के सामने यूट्यूब वीडियो पे प्रेजेंट करूंगा। डोंट वरी, हम पाँच छह लोग मिलके ही टेस्ट करेंगे एंड डेफिनेटली जिन मेरे क्लाइंट्स हैं, मतलब जिन लोगों को मैंने पढ़ाया है उनमें से मुझे पता है कि कौन से पाँच छः छः लोग हैं जो ये कर पाएंगे एंड उन्हीं के साथ वो वीडियो शेयर, उनके साथ ही वो स्ट्रैटेजी शेयर करी जाएगी। ओके, सो बात करते हैं आज की मार्केट की। तो आज की मार्केट डेफिनेटली मार्केट एक गैप डाउन ओपन हुई, उसके बाद हम लोगों ने देखा एक सेलिंग प्रेशर दोबारा देखने को मिला, नीचे गया था पंद्रह मिनट पे। अगर fifty day moving exponential moving average की बात करें तो निफ्टी ने सपोर्ट दिया था, एंड मौके में वो ब्रेक कर गया, but bank Nifty already break कर चुका था। सो, अब करना क्या है, अब डिसीजन क्या लेना है। देखिए मार्केट अभी भी वीक है, मार्केट ने अपसाइड रैली दी, मार्केट को ऊपर ही सस्टेन करना चाहिए था, बट एक जो गैप डाउन दिखा एंड जो नीचे क्लोजिंग दिखी विदाउट एनी रिकवरी, हम लोगों को लग रहा है कि मार्केट अभी भी वीक है और डाउन साइड दिखा सकती है या sideways to limited, very limited upside to downside है। ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूं very very limited upside to downside है। ठीक है, बट अभी ज्यादा नहीं गिरेगी, मुझे लग रहा है श्योरिटी तो मैं नहीं कह सकता कि कोई भी नहीं कह सकता, बट अभी मुझे जिस तरीके से साइकोलॉजी के बेसिस में काम करूं, इतनी ज्यादा गिर चुकी है ना, आप थोड़ा सा पॉज लेगी उसके बाद डिसीजन बनाएगी, तो थोड़ी अपसाइड थोड़ी डाउनसाइड, मतलब एक वॉलेटिलिटी एक रेंज के अंदर काम करना स्टार्ट कर गया है। ठीक है, तो आप करना क्या है, डिसीजन मैं आप लोगों को बता देता हूँ। कल है एक्सपायरी, STOCKS मैं अभी रिकमेंड कर रहा हूं आपको कौन से STOCKS पे ट्रेड करना है, उनके बेसिस पे ही ध्यान से समझेगा। एंड गाइस थोड़ा सा ना अब आप लोग दिमाग लगाना स्टार्ट करिए, थोड़ा सा अपने तरीके से भी इनिशिएटिव लेना स्टार्ट करिए। जो जो मैं STOCKS बताता हूं वो STOCKS जो मैं एक्चुअल चार्ट्स पे एक्सप्लेन करके लेवल्स बताता हूं ना, वीडियो को पॉज करिए एंड एक बार वो लेवल्स को कॉपी में नोट कर लीजिएगा। थोड़ी मेहनत आप थोड़ी स्टडी खुद करेंगे ना, आपको रिजल्ट स्टॉक मार्केट के अंदर अच्छा देखने को मिलेगा। ये STOCKS जो अपॉर्चुनिटीज है ना, आप वो मिस नहीं कर पाएंगे। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड ये आप लोग नहीं कह सकते कि मैंने आप लोग ये सारे STOCKS गैप अप ओपन हुए हैं, एग्जैक्ट उसी लेवल पे ओपन हुए थे, उल्टा नीचे ओपन हुए थे, बट तब भी आपको ए टू जेड परसेंट का रिजल्ट देकर गए। Telegram पे भी जो मैंने बजाज फिनसर्व का पोस्ट करा था, बहुत बढ़िया रिजल्ट मिला, बहुत लोगों ने अपने प्रॉफिट्स मुझे शेयर करे हैं। एंड डेफिनेटली गाइस, अब मैंने तो आप लोगों को बता ही रखा है, पिछली वीडियो में भी बताया था कि हम पांच तारीख से दोबारा ये स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें मैं कॉल्स प्रोवाइड कराता हूं, जो बेसिस पे मैं बाय करता हूं वही मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाऊंगा। सो चलिए, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को WhatsApp Number मिल जाएगा, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं यस I am interested, आप लोगों को सारी क्वेरीज प्रोवाइड हो जाएंगी, सारा का सारा सॉल्यूशन प्रोवाइड हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड मार्केट पे मिलते हैं एंड लाइव चार्ट्स पे देखते हैं किस तरीके से काम हो सकता है। एक क्वेश्चन का आंसर मैं और देना चाहूंगा। मेरे पास कल तीन फोन आए हैं।
कल मेरे पास तीन फोन आए हैं और मेरे से पूछा जा रहा था सर आप संजीव भसीन के रिश्तेदार हैं, आप उनके बेटे हैं? तो गाइस ऐसा कुछ नहीं है, मेरे वो रिश्तेदार नहीं है, बट ये सरनेम मिलता है तो हम लोग कह सकते हैं, बट रिश्तेदार कोई नहीं है, ना वो मुझे जानते हैं ना मैं उन्हें ठीक से जानता हूँ। सो बट यही है, आप लोग उनसे कंपेयर कर रहे हैं, it's very good and definitely मैं उनकी तरह बनने की कोशिश करूंगा। एंड गाइस एक चीज़ मुझे और बताइएगा, जो मैं स्ट्रैटेजीज आप लोगों के लिए इंट्राडे लेकर आता हूँ, क्या मैं अब वैल्यू इन्वेस्टिंग की तरफ भी जाना स्टार्ट करूँ? बिकॉज मैं पर्सनली तो फॉलो करता हूँ, बट मैं सोच रहा था कि अब आप लोगों के साथ शेयर करना स्टार्ट करा जाए। So please do let me know as well. Okay, so चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड आ गए हम लोग अपने चार्ट्स पे एंड देखते हैं कौन से कौन से STOCKS बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। NIFTY/BANK NIFTY का भी सेटअप देखेंगे, बट जैसा कि मैंने बताया है कि sideways to up, limited upside to down trend रह सकता है, तो मतलब इधर इधर ही है, ठीक है। तो स्टॉक स्पेसिफिक ही हम लोग रहेंगे एंड ज़्यादातर STOCKS की बात करेंगे। तो जैसा मेरे पास एक क्वेरी आ रही थी, मैं इसका रिप्लाई अभी करना चाहूँगा कि मेरे पास आ रहा था सर आप जो STOCKS खुद बाय करते हो, जो अपने क्लाइंट्स को बाय करवाते हो, वही यूट्यूब पे बताते हो, ये तो गलत बात हुई। तो मेरी एक बात समझ में नहीं आई, मतलब जो स्टॉक मैं बाय कर रहा हूं तो वो मैं क्यों नहीं बता सकता यूट्यूब पे? बिकॉज भाई मेरी एनालिसिस जब मैं अपना खुद का पैसा लगा के बाय कर रहा हूं, मैं किसी और को बता रहा हूं जो मुझे पैसा दे रहा है, तो मैं अच्छे से ही स्टॉक फाइंड करूंगा, और वही अगर मैं यूट्यूब पे बता रहा हूं it's not a bad thing. तो मतलब जो मैं बाय कर रहा हूं उसका अलग आप लोगों को बताया जाए, आप ऐसा चाह रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ नहीं है, जो जो मैं बाय करता हूँ जिस पे मेरी पूरी पर्टिकुलर स्टडी होती है वही स्टॉक आप लोगों को भी बताए जाते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए एक अच्छी बात होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आज के भी STOCKS मैंने बाय कर रखे हैं, उस पर भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ये STOCKS भी मैंने बाय कर रखे हैं, इनमें से कुछ वो भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो पहला स्टॉक है, आप सबसे पहले क्या करना है, वीडियो को पॉज करिए एंड कॉपी पेन लेकर आइए, जो जो STOCKS मैं बता रहा हूँ उसको नोट करिए, ठीक है। यहाँ पर स्टॉक का नाम लिखिए एंड उसके बाद जो जो लेवल्स बता रहे जा रहे हो वो लेवल्स पे ध्यान दे के लिखना है, ठीक है। मैं रिपीट कर दूंगा दोबारा और आपको लिखना है, अगर आप नहीं लिखेंगे इट्स योर लॉस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक का नाम है बजाज ऑटो। ये स्टॉक जो मैंने खोल रखा है ये है बजाज ऑटो, ठीक है। ये भी मैंने आज बाय करा हुआ है, ठीक है। अराउंड थर्टी सिक्स फोर्टी सेवन के आसपास मैंने इस पर अपनी बाय पोजीशन बना रखी है। कैश में, ऑप्शंस नहीं करता मैं, फ्यूचर्स में नहीं करता हूँ, ठीक है। कैश में मैंने बाय बना रखी है। क्या देखा था मैंने, लेट मी टेल यू, ठीक है। इतनी चीज आपको समझ में आ गई है।
आई होप आपको ये वाली चीज समझ में आ गई होगी। यहाँ पे देख सकते हैं एक राइजिंग चैनल के अंदर ये काम कर रहा है पर्टिकुलर स्टॉक। जब राइजिंग चैनल के अंदर ये काम कर रहा है तो आपको यहाँ पर क्लियर वे में दिख रहा है कि first time support, second time support and third time support यहीं से लेके ये पर्टिकुलर स्टॉक बाउंस करा है, ठीक है। उसके बाद लेट मी यूज 100 डे का exponential moving average. What is 100 day का exponential moving average? First time bounce करा, ऊपर गया, फर्स्ट कैंडल का ब्रेकडाउन आया, ठीक है, पहली बार कैंडल का ब्रेकडाउन आया। बट मैंने आप लोगों को ऑलवेज बता रखा है कभी भी पहली कैंडल का ब्रेकडाउन आता है तो we have to be sure, हमें कंफर्मेशन के लिए वेट करना अगर अगली कैंडल उसके नीचे बंद होती है। ऐसा नहीं हुआ, अप ट्रेंड पे जाना स्टार्ट करा, दोबारा एंटर कर गया उसी जोन के अंदर, बिकॉज इसने इसको ब्रेक करा क्योंकि एक चैनल का सपोर्ट था जिसे उसे टेस्ट करना था। आप यहां पर भी देख सकते हैं इस लेवल पे ब्रेक करा, ऊपर गया, दोबारा नीचे आया एंड दोबारा ऊपर गया, ठीक है। तो जो चीज पास्ट में हो चुकी है एग्जैक्ट सेम चीज यहां पर हुई है, ठीक है। अगर शायद पास्ट में हुआ होगा तो वहां पर भी हम लोग देख लेते हैं, ऊपर गया, ऊपर सस्टेन नहीं करा, एक बार फिर नीचे आया और फिर कंटिन्यू रैली हो गई। तो जो चीज पास्ट में बार बार हो रही है वो चीज दोबारा कंटिन्यू हुई है। एग्जैक्ट अपने सपोर्ट को इसने माना है और यहां से ऊपर जाना स्टार्ट करा है। करंट प्राइस चल रहा है अराउंड से इसका 3670 का, बट uh, मैंने 3647 के आसपास इसे बाय करा हुआ है। एक रीजन और है वो भी मैं दिखा देता हूं, ठीक है। ये देख रहे हैं एक डाउनवर्ड मूवमेंट है, यहां पर देखिएगा ये डाउन ट्रेंड आपको दिख रहा है, मतलब लोअर स्लोप है, लोअर लो बना है। अब आप आइए यहां चेक करिए, ये मैंने फिबो, अ, आर एस आई ओपन कर लिया है। आर एस आई का अगर आप चेक करेंगे तो जो मूवमेंट है वो अपवर्ड की तरफ है, मतलब आर एस आई डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है जो कि एक बुलिश डाइवर्जेंस है। सो यानी कि यहाँ से स्टॉक के ऊपर जाने के चांसेस हाई हैं। सो ये पर्टिकुलर स्टॉक मैंने बाय कर रखा है। और भी चीज़ हम लोग देख लेते हैं, डोंट यू वरी, मैं और चीज़ें आपको दिखा दूंगा इस पर और क्या क्या है। Let me show you. See, एक चैनल के अंदर भी काम कर रहा है, मैं इसे हटा दूं, just wait a second, let me clear और all the drawings and this particular EMA. And यहाँ पर आप क्लियरली दिख रहा होगा कि ये एक चैनल के अंदर काम कर रहा है, देख सकते हैं ये एक चैनल के अंदर काम कर रहा है। एक शार्प अपमूव, उसके बाद एक कंसोलिडेट करा है एंड उसके बाद यहां से हम लोग एक अपमूव एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो आप यहां देख सकते हैं एग्जैक्ट एग्जैक्ट पूरी अपमूव का 50% कवर करा एंड एग्जैक्ट यहां से ऊपर जा रहा है। सो पैटर्न्स सेटिस्फाई कर रहे हैं, मूविंग एवरेज सेटिस्फाई कर रही है, आरएसआई सेटिस्फाई कर रहा है, फिबोनाची सेटिस्फाई कर रही है, ट्रेंड लाइन सेटिस्फाई कर रही है। सो इसके बेसिस पे मैं स्टॉक को बाय करता हूं और आप लोगों को रिकमेंड करता हूं गाइस। सो ये सारा स्ट्रक्चर आपको समझना पड़ेगा, ये बहुत वास्ट एरिया है, एक एक चीज आप समझोगे तभी कामयाब बन पाओगे मार्केट के अंदर। ये सारी चीजों का पॉइंट ऑफ व्यू लेकर ही आपको काम करना है। स्टॉक का टारगेट और स्टॉप लॉस नोट करिए। देखिए मेरा तो स्विंग trading है, अगर आप करना चाहते हैं तो आप होल्ड कर सकते हैं 4000 के टारगेट के आसपास तक के लिए, ठीक है। मैं तो उससे भी ऊपर टारगेट के लिए होल्ड कर रहा हूं, मैं कब तक के लिए भी होल्ड कर सकता हूं। बट इंट्राडे की अगर मैं बात करूं तो for that let me open a 1 hour time frame And one hour time frame पे अगर मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूं तो यहाँ पर आपको क्लियर पिक्चर दिख जाएगा। यस, ब्रेकआउट आ चुका है ऑलरेडी, इस लेवल से एक ब्रेकआउट आ चुका है, बिकॉज एक बार जो क्लोजिंग पास्ट में हमें देखने को मिली थी वो एग्जैक्ट इस लेवल पे देखने को मिली थी एंड उसके बाद यहाँ पर हमें क्लोजिंग देखने को मिली है, तो, तो एक ब्रेकआउट ऑलरेडी आ चुका है आराम से दो तीन रुपए के ऊपर ऊपर, बट अभी भी हम लोग बाय जा सकते हैं। तो मैं एक साइकोलॉजिकल सेफ लेवल बता देता हूं कि अगर कल गैप डाउन आता है तो आप लोग सेफ रहो, ठीक है। 3685 के ऊपर बाय करना है, buy above 3685, the target should be around around thirty five, thirty six not thirty seven ten या थर्टी सेवन फिफ्टीन के आसपास तक का टारगेट रख सकते हो, ठीक है। And your stop loss should be around 3670 का। So what you have to do, 3685 के ऊपर बाय है, 3670 का स्टॉप लॉस है, पंद्रह रुपए का स्टॉप लॉस है, तीस रुपए का टारगेट मान के चल सकते हो, ठीक है। चलिए move to our next stock and this is Chambal fertiliser. Chambal fertiliser, let me open, yes, ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक है। डेफिनेटली ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक भी मैं बाय करने के बारे में सोच रहा हूं, बट नॉट राइट नाउ, अभी नहीं। इसके लिए मैं 50 डेज का मूविंग एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लगा देता हूं and let me open this. So यहां पर आपको क्लियर पिक्चर मिल रहा होगा कि पूरे टाइम ये 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर काम करा, ब्रेकडाउन दिया, रिटेस्ट करा, पर नीचे नहीं जा पाया। एग्जैक्ट इसी लेवल पे ये क्या कर गया, इसी लेवल पे ये एक रेंज के अंदर काम करने लग गया। तो अगर इसका ब्रेकआउट आता है, यानी कि करंट प्राइस जो है, मैं दोबारा स्टॉक का नाम बोल रहा हूं, नोट करिए, चंबल फर्टिलाइजर, बाय अबव, नोट करिए, buy above 230.5, the target should be around 234, मतलब साढ़े तीन चार रुपए का टारगेट होगा। And your stop loss rupees is 228 rupees का, 228 का स्टॉप लॉस है। बट बाय तभी करना है जब 230.5 के ऊपर जाता है, तभी बाय करना है। ये नहीं कि सस्ता मिल रहा है मैं बाय कर लेता हूं, वो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो यहां पर आपको देखना है 50 day exponential moving average around 230.5 के आसपास ही आ रहा है, इसका ब्रेकआउट होता है, एक बाइंग शायद बन सकती है, इस स्टॉक को वॉच करके चलेंगे। नेक्स्ट स्टॉक इज जीएनएफसी, इसको भी चेक कर लेते हैं। जीएनएफसी अब simple analysis just like Bajaj auto पे जो एक ट्रेंड लाइन बनी थी, आप यहां पर क्लियर पिक्चर लेकर चल सकते हैं। एग्जैक्ट एक शार्प अप मूव, एक कंसोलिडेट कर, it's kind of formed a flag pattern, जो कि एक बुलिश फ्लैग पैटर्न होता है। एंड एग्जैक्ट अपने 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, 50 डे के फिबोनाची रेशियो से ब्रेकआउट दे के ऊपर गया है एंड इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर गया। सो अगर ये आराम से 302.5, सो दोबारा मैं नाम बोल रहा हूँ स्टॉक का, नोट करिए, GNFC stock का नाम है, थर्ड स्टॉक जो मैं बात कर रहा हूं। बाय अबव 302.5, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, buy above 302.5, the target should be around 307 to 309 and your stop loss should be around 298 का। 290, not 298, you can go for 298.5, 298.5 का स्टॉप लॉस, 307 टू 309 का टारगेट एंड 302.5 के ऊपर बाय करना है, ठीक है। और next stock is ICICI Pru. ये वाला स्टॉक मैंने आज बाय करा है, लेट मी टेल यू, ठीक है। यस, आप देख सकते हैं ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक है जो मैंने बाय करके रखा हुआ है एंड आई पर्सनली थिंक कि यहाँ से ही ऊपर जाने की इसकी अपसाइड है, but it's a BTST, it's not a swing trade और एनीथिंग। ये एक BTST ट्रेड है जो मैं लेकर गया हूँ and let me tell you, wait a second, just let me remove this. आप क्लियरली यहाँ पर एक चीज ऑब्जर्व करेंगे, this is the particular support, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था, ये एक ब्रेकआउट दिया, दैट रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट, उसके बाद एग्जैक्ट एक शार्प फॉल आई, अपसाइड गया, एग्जैक्ट इस साइड में रेजिस्टेंस। जब रेजिस्टेंस मिला तो उसको नीचे जाना चाहिए था, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक करना चाहिए था, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं हुआ, वो प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा और प्रीवियस हाई को ब्रेक कर गया। या दैट मीन्स कि यहाँ पर एक ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है। जब यहाँ पर हम लोगों को एक ट्रेंड देखने को मिल रहा है तो आई थिंक कि इसका जो ब्रेकआउट आया है तीन दो रुपये ऊपर ही आया है, मैंने एग्जैक्ट इसी लेवल पे बाय करा, मतलब 50 पैसा नीचे बाय करा है। So I think the target should be around around okay. So what you have to do, write your fourth stock, that is I C I, ICICI Pru, buy above 446.5, buy above 446.5, your target should be around 452 to 457, 452 to 457, and your stop loss should be around 441. 441 का स्टॉप लॉस होना चाहिए एंड 457 से 455 तक के आसपास तक के आपके टारगेट्स हो जाएंगे, ठीक है। Just wait a second, okay. So यहाँ पर हमारे ये टारगेट्स हो जाएंगे एंड आई पर्सनली थिंक कि एक अपसाइड दिखा सकता है। और एक चीज और, मैं अगर यहाँ पर फिबोनाची एक और ड्रॉ करता हूँ, so I think that the hurdle is at 449, मतलब 450 एक साइकोलॉजिकल लेवल है। सो व्हाट यू कैन डू, आप कुछ क्वांटिटीज 449 के आसपास एग्जिट कर सकते हो एंड कुछ क्वांटिटीज होल्ड कर सकते हो for a higher target, okay. Our last stock is, मैंने सिर्फ दो ही स्टॉक बाय करे हुए हैं, एक तो जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया Bajaj Auto and our second stock is that ICICI Pru. ये मैंने बाय नहीं करा हुआ, मैं सोच रहा था बाय करने के लिए बट मैं मिस आउट कर गया एंड मुझे अपना खुद थोड़ा सा कैपिटल, सेफ रखना था कल के मार्केट के लिए, ठीक है। जब कल एक्सपायरी होती है तो मैं जनरली ऑप्शंस पे काम करता हूँ, तो मुझे उसके लिए सेफ रखना था, ओके। सो अगर मैं इसका क्लियर पिक्चर दिखाता हूँ on you a daily time, on a weekly time frame first of all, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस है एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, ठीक है। मल्टीपल रेजिस्टेंस है, उसका एक ब्रेकआउट ही ऑलरेडी दे चुका है। And, uh, let me open that one day time frame as well. उसके बाद इसने क्या करा है, आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं, ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट करा, एग्जैक्ट इस लेवल पे दोबारा ऊपर गया और अपने रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। So what you can do, अभी जो इसका करंट प्राइस है वो 1903 के आसपास चल रहा है। So buy this particular stock, ACC की बात कर रहा हूं, buy above 1905, 1905.5 and I think the 1915 should be our target. दस रुपए is enough for intraday and पांच रुपए का आप स्टॉप लॉस रख सकते हो। सो आपको करना है क्या है, इसमें वन इस टू टू का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो लेकर चलना है। अगर ये ऊपर जाना स्टार्ट करता है, अ, एक सेफ साइड और मैं देख लेता हूं, just wait a second, I think the safe side should be, हाँ 115 तक का ही टारगेट एक्सपेक्ट करिएगा। एंड, uh, मुझे लगता है वन थर्टी, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी फाइव तक भी जा सकता है। सो आप, uh, अपना रिस्क मैनेज करके काम कर सकते हैं, ठीक है। तो I think मैंने पांच STOCKS तो आप लोगों को रिकमेंड कर दिए। लेट्स मूव टू निफ्टी। मैंने आपको बता दिया NIFTY/BANK NIFTY में कोई ऐसा ट्रेड नहीं है जब तक ऑप्शंस ना हो। आपको क्लियर पिक्चर यहां पर दिख रही है, just wait a second, yes, यहाँ क्लियर पिक्चर दिख रही है। It gave a breakout, breakout देने के बाद रीटेस्ट एग्जैक्ट 50 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे ही सपोर्ट ले रहा है। सो अभी तक के लिए मेरा कोई ट्रेड नहीं है। जैसे ये 14630 को ब्रेक करता है मैं एक हैवी सेलिंग प्रेशर के लिए चले जाऊंगा, जो कि मुझे 14500 तक लेकर जा सकता है या 550 तक लेकर जा सकता है। 80 to 100 points in Nifty is more than enough, ठीक है। So let's open 15 minutes time frame and, uh, check करते हैं। देखिए एक ट्रिपल टॉप टाइप सिनेरियो में एग्जैक्ट इस लेवल पे देखने को मिला, यहाँ क्लियर पिक्चर देख सकते हैं। Yes, it can form an head and shoulder pattern, जो मैंने आपको कल बताया था, मैंने बोला था कि इसे ब्रेकआउट नहीं करता तो नीचे जा सकता है और नीचे जाने के बाद एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना के ब्रेकआउट दे सकता है। सो ये वो फॉर्मेशन भी पूरी कर सकता है। So neither it's a breakdown, अभी ये बुलिश भी नहीं है, बियरिश भी नहीं है, साइडवेज है, ठीक है। साइडवेज पे कोई ट्रेड नहीं करना, जब एक ब्रेकआउट आएगा फ्रॉम दिस पर्टिकुलर लेवल तभी बाय करना है। जब ये 630 को ब्रेक करके नीचे जाएगा तब सेल करना है। सारी अपॉर्चुनिटीज बता दी है, note that level. Let me open Bank Nifty as well. Bank Nifty भी आप देख सकते हैं क्या कर रहा है ये, जस्ट वेट अ सेकेंड, बार बार इसको हटाना पड़ता है। देख सकते हैं क्या कर रहा है ये, लेट मी शो यू। एक फॉल आई है, ठीक है, यस, एक फॉल आई है, उसके बाद एक रेंज के अंदर काम कर रहा है। अगर रेंज का इस लेवल से ब्रेकआउट आता है we can go for a buy. Nifty का भी शायद ब्रेकआउट आने के चांसेस दिख जाएं, और अगर यहां से ब्रेकडाउन आता है we can go for a sell. Let me tell you about the target, कब सेल अपॉर्चुनिटी इनिशिएट करनी है। बिलो 33,160, बिलो 33,160 के नीचे सेल है, बिलो 33,160 के नीचे सेल है, दो बार बोल चुका हूं।
बाय कब करना है? Thirty three thousand four hundred five hundred के ऊपर बाय करना है। 33,500 के ऊपर बाय करना है, 33,160 के नीचे सेल करना है। उसके बीच में रेंज बाउंड रहेगी, मार्केट को ट्रेड नहीं करना। मार्केट पे टाइम डिके की वजह से कल एक्सपायरी है, आपको लॉसेस बुक करने को मिल सकते हैं। सो कल ऑप्शन कॉल और पुट के थ्रू काम नहीं करना, वरना आप करना चाहो तो सेल कर सकते हो, कॉल और पुट ऑप्शन को राइटिंग के थ्रू काम कर सकते हो। तो आई थिंक मैंने सारा कुछ एक्सप्लेन कर दिया होगा। तो वीडियो पसंद आई है तो गाइस शेयर करिए। Let's aim for one lakh subscribers, अब तो पूरा कर दीजिए यार वीडियो, यार मेरे चैनल को शेयर करिए हर लोगों पे कि सब्सक्राइब करें। Let's go for one lakh subscribers. बहुत टाइम से आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ एंड देखते हैं कि कब तक हो जाएंगे। एंड चलिए, अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं for our fifth April of जो हम लोग सर्विस स्टार्ट कर रहे हैं कॉल्स की, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन पे WhatsApp Number है, आप हमें कॉन्टैक्ट डेफिनेटली कर सकते हैं। तब तक के लिए मैं shivansh bhasin मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। Bye bye.